साथियों, अगर आपकी गेहूं की फसल 120 दिन की हो चुकी है और उसमें बालियां बन, बन रही हो या फिर बालियों का भरा हो रहा हो, तो आज का video दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि दोस्तों ये लास्ट video होगा जिसमें हम कुछ कुछ टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। video में आपको बताऊंगा कि किस किस टॉपिक में रहेंगी। खासकर दोस्तों पहला जो टॉपिक रहेगा वो ये रहेगा कि अगर आपकी बालियों का भराव हो रहा है तो उस समय हम क्या ऐसा मैनेजमेंट करें जिससे कि उसकी भराव अच्छे से हो, उसमें दाने अच्छे से भरे और जो दाने का वेट हो, उसका जो दाने का जो आपका वेट होना चाहिए वो बहुत बढ़िया होना चाहिए। पहला टॉपिक हम इस पे बात करेंगे। दूसरा टॉपिक दोस्तों, अगर मान के चलिए इतने टाइम से आप अपने खेतों की मैनेजमेंट बहुत बढ़िया से किए और किसी कारणवश आपकी गेहूं की फसल गिर गई हो, अब स्वाभाविक सी बात है दोस्तों, गेहूं की फसल गिर गई तो उसका उत्पादन कम हो जाएगा। लेकिन दोस्तों हम आज की video में इस भी पॉइंट पे बात करेंगे, फसल गिर जाने पे आप ऐसा क्या मैनेजमेंट करें जिससे कि उसकी उत्पादन नॉर्मल जो गेहूं यानी कि आपके आसपास जो खड़ी फसल है उसके बराबर उत्पादन आपको दे सके, मुनाफा आपको हो, नुकसान आपको ना देखना पड़े। तीसरी पॉइंट दोस्तों, आखिरी सिंचाई अपने गेहूं की फसल में कब करें जिससे कि आपका पैदावार हो वो अच्छा हो। क्योंकि दोस्तों मैं आपको एक बात फिर से बताना चाहूंगा, ये जो आखिरी समय होता है इस समय किसान भाई सो जाते हैं, उनको लगता है कि हमारे खेत को ना पानी की जरूरत है ना ही किसी खाद बीज की जरूरत है, खाद की जरूरत है या फिर किसी spray की जरूरत है। लेकिन दोस्तों आप बेशक आपको मैं बताना चाहूंगा कि आप गलत हैं। इस समय आपकी खेत को, गेहूं के खेत को पानी की भी जरूरत होती है और कुछ मैनेजमेंट की भी जरूरत होती है। तो इस video को ध्यान से देखिएगा। सिंचाई की बात करेंगे कि आपको अपनी गेहूं की फसल में सिंचाई कब देना है, आखिरी सिंचाई वो होगा, आखिरी भी कह सकते हैं या फिर सेकंड लास्ट भी कह सकते हैं, क्योंकि इसके बाद भी आपको एक सिंचाई देना पड़ेगा। इसको भी हम video में चर्चा करेंगे। और सबसे लास्ट चीज दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हम इस साल के गेहूं के उत्पादन को अगले साल दोस्तों बीज के तौर पे ले लें, तो क्या ये पॉसिबल है? तो इस चीज पे भी हम आज की video में डिस्कस करेंगे। तो मैं हूं दोस्तों आपका किसान मित्र अनूप धवन, और गेहूं के ऐसे आपको अपडेट चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कीजिए। चलिए video को शुरू करते हैं। हम बात कर लेते हैं जो हमारा सबसे पहला सवाल था कि अगर आप अपने गेहूं में बालियां भरते बनते समय क्या spray करें या फिर क्या मैनेजमेंट करें जिससे कि उसकी बालियों का भराव और दानों का बढ़वार बहुत अच्छे से हो। दोस्तों तो देखिए एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, पॉइंट ये चाहे तो नोट कर सकते हैं, जो आपकी गेहूं की जो दानों का जो भराव होता है, यानी कि ये गेहूं की बालियां है, इसमें जो भराव होंगे वो 12 से लेकर दोस्तों 20 दिन लगेंगे। अब 12 दिन कैसे लगते हैं और एक, ए, 20 दिन कैसे लगते हैं इसके बारे में बताऊंगा। अगर आपके दानों का भराव में 20 दिन लग रहा है, यानी कि दोस्तों इसका वेट सबसे बढ़िया होगा और इसका ग्रोथ सबसे बढ़िया होगा। अगर दोस्तों इसका भराव 12 से 14 दिन 15 दिन में हुआ है तो इसका जो वेट होगा दोस्तों वो कम होगा। अब ये 20 दिन और आपको 12-14 दिन का कैसे पता चल रहा है? आप अपने खेतों का निरीक्षण करते तो ये आपको बात पता चलता है, लेकिन इस चाहे तो हम अपने इस जो ड्यूरेशन को बढ़ा सकते हैं, 20-22 दिन भी कर सकते हैं। कैसे? आप अपने खेतों को दोस्तों स्ट्रेस फ्री रखिए। अब स्ट्रेस फ्री बात किया तो अब सवाल आएगा कि भाई स्ट्रेस फ्री कैसे रखें अपने खेतों को। तो एक तो अच्छे से irrigation ना दें, कोई डिजीज लग गया हो उस डिजीज से फ्री ना करें अपने खेत को। और जो तीसरा सबसे बड़ा कारण होता है दोस्तों, आपके मौसम बदलने का। जैसे अभी ठंड थी, अब ठंड के बाद अब गर्मी आ रही है, और गर्मी किस तरह से गर्मी पड़ी है, रात में बहुत तगड़ी ठंड पड़ी है और दिन में बहुत तगड़ा धूप हो रहा है, तो इससे क्या फसल अपने आप को मेंटेन नहीं कर पाता, तो फसल अपने स्ट्रेस में चले जाता है। क्योंकि अभी पूरे जो खेत का जो या फिर जो प्लांट का पूरा जो दम होता है दोस्तों, वो सिर्फ दाने बनने और भराव में ही होता है। तो अगर इस पे आपको अच्छे से फोकस करना है तो खेत को किसी भी रोग से लड़ने के लिए और कोई तरीका नहीं होना चाहिए, सारी चीजों को आपको खत्म करनी होगी और इसको पानी देना होगा। मतलब दोस्तों आप समझ चुके होंगे कि अगर दानों का भराव अच्छे से हो रहा है तो इसका जो दाने होंगे वो बहुत अच्छे आएंगे, मोटे आएंगे, चमकीले आएंगे, जिससे कि आपकी मार्केट में ज़्यादा वैल्यू रहेगी आपकी फसल की और ज़्यादा रेट में बिकेगा, आपको नुकसान नहीं होगा। अब अगला जो टॉपिक आता है दोस्तों, हमारी गेहूं की फसल में आखिरी सिंचाई हमें कब देना चाहिए।
एक चीज़ और दोस्तों।
तो मैं आपको साफ तौर पे बताना चाहूंगा दोस्तों, गेहूं की आखिरी सिंचाई का कोई समय या फिर कोई टाइम नहीं है। अगर आपकी फसल को ये सिंचाई जो बहुत सारी फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, आपके यहाँ का तापमान क्या है, आपके यहाँ की जलवायु क्या है, मिट्टी कैसा है, मिट्टी को नमी की जरूरत है कि नहीं है। अब नमी की जरूरत कैसे होगी ये मैं आपको पहले बता देता हूँ। जैसे आप अपना मिट्टी उठाएंगे और मिट्टी को ऐसे आप गोला बनाएंगे, अगर वो लड्डू बन जाता है तो यानी कि आपके खेत को मिट्टी की जरूरत है। लेकिन दोस्तों नमी नहीं, ये तो पूरा भुरभुर हो जा रहा है, यानी कि इस खेत को एकदम पानी की जरूरत है। तो अगर आपके यहाँ गर्मी भी ज्यादा है तो उस कंडीशन में भी दोस्तों आपको वहां पानी देने की जरूरत पड़ेगी। तो आप ये चीज समझ गए होंगे कि सिंचाई की जो बात है वो आपके एरिया पे डिपेंड करती है। अगर आपके यहाँ चिकनी मिट्टी है तो ये आपके लिए आखिरी सिंचाई नहीं, ये दूसरी आखिरी सिंचाई होगी, आपको इसके बाद भी एक और बार सिंचाई करना होगा। तो यूट्यूब पे आपके तरह तरह वीडियो मिलेंगे कि गेहूं की आखिरी सिंचाई कब करे कब करे, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, आपको तभी करना होगा जब आपको फसलों की जरूरत होगी। अब हमारा जो अगला अगला जो सवाल आएगा दोस्तों, अगर आपने अभी तक बहुत अच्छा मैनेजमेंट किया अपनी गेहूं की और किसी कारणवश हवा की वजह से या फिर ज्यादा पानी की वजह से आपकी फसल गिर गई हो, तो ऐसे में दोस्तों क्या करें? क्योंकि दोस्तों अभी तक तो हमारा मैनेजमेंट वगैरह सारा चीज सब कुछ बढ़िया था, लेकिन फसल गिर जाने पे आपको उत्पादन कम मिलेगा। इसमें दोस्तों हम एक तरीका अपना सकते हैं, npk 0050 वाला जो आता है उसको एक किलो लेके और fungicide मिला के दोनों चीजों को लेके दोस्तों आप अपने खेतों में स्प्रे कर लें। जहां भी आपकी फसल गिरी हो, चाहे तो आप अपने पूरे खेत में स्प्रे कर दें या फिर जहां जहां आपकी फसल गिरी हो वहां स्प्रे कर दें। इससे दोस्तों आपका उत्पादन अच्छा देखने को मिलेगा, यानी कि आप अपने उत्पादन को जो खड़ी फसल है, गिरी हुई फसल से खड़ी फसल से कंपेयर बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो ये दोस्तों अगर आपके यहाँ फसल गिर गई है तो आप ये तरीका ले सकते हैं।
और जो आखिरी जो हमारा सवाल रहेगा दोस्तों, क्या इसके बीज को यानी कि दोस्तों इसकी गेहूं की फसल को अगले साल आप बीज के तौर पे ले सकते हैं? तो इस चीज को मैं आपको डाउट क्लियर करना चाहूंगा। जैसे दोस्तों इस फसल में आपको बीच में सरसों कहीं दिख रहा होगा, कहीं जई दिख रहा होगा और कहीं कहीं दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूंगा उसके साथ साथ दोस्तों कहीं कहीं कुछ कुछ मिक्स वेराइटी दिख रही होंगी। जैसे हमारे यहाँ ज्यादातर ब्रॉडकास्टिंग यानी कि छिड़काव विधि से ही गेहूं लगाया जाता है। अब ये वाला खेत है, यहाँ के किसान भाई ने छींटा मेरे खेत में आके रह गया। तो आपको ये चीज बहुत अच्छे से ध्यान देना पड़ेगा कि जितने भी इसमें अनवांटेड चीजें हैं, जैसे जई हुआ, कोई खरपतवार हुआ या फिर मिक्स वेराइटी है, उनको आपको अलग निकालना पड़ेगा और उसको आप अगले साल बहुत अच्छे से बीज के तौर पे ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप उसको अगले साल बीज में ले सकते हैं, बशर्ते जब आप उसकी बुआई करें। बुआई करने से पहले दोस्तों उसको सीड ट्रीट कर लें, यानी कि बहुत सारे fungicide मिलते हैं, ऑर्गेनिक तरीके में भी जाएंगे तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे आप सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं। उस पर हमारे चैनल पे video है, आई बटन और डिस्क्रिप्शन सेक्शन पे आप जाके उस video को देख सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की कुछ गेहूं के टॉपिक पे video. जाहिर है दोस्तों आपको चीज़ें समझ में आएंगी। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, धन्यवाद।